csc के थ्रू आधार सेंटर ओपन करना और भी आसान हो चुका है। अगर आप csc के थ्रू आधार सर्विसेज में काम करना चाहते हो तो इससे जुड़ी एक नई अपडेट आई हुई है जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होने वाली है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस नए अपडेट के बारे में सारी ही जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस नए अपडेट के बारे में जानेंगे। यह नया अपडेट हमें csc न्यूज़लेटर ने दिया है। CSC newsletter CSC की ही एक पोर्टल है जहां पर CSC की सर्विसेज से रिलेटेड सारी ही अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिल जाती है। चलिए हम लोग न्यूज़लेटर को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इस न्यूज़लेटर को हमने ओपन किया हुआ है और इसका डायरेक्ट लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यह न्यूज़लेटर लेटेस्ट है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो CSC न्यूज़लेटर में यह पोस्ट किया गया है। CSC signs MOU with women and child development department for the Aadhaar enrolment in Madhya Pradesh, यानी कि मध्य प्रदेश स्टेट में CSC ने एमओयू साइन किया हुआ है women and child development department के साथ। Women and child development department UIDAI की एक रजिस्ट्रार होती है। सभी स्टेट की डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को यूआईडीएआई ने रजिस्ट्रार और एजेंसी के रूप में बनाया हुआ है, तो कोई भी स्टेट अपने राज्यों में कहीं पर भी आधार सेंटर ओपन करवा सकता है। इसी प्रकार से मध्य प्रदेश स्टेट में CSC ने एमओयू साइन किया हुआ है women and child development department के साथ। Women and child development department registrar है यूआईडीएआई की, जिसके थ्रू ही आप लोगों को आधार सेंटर मिलने वाला है। स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ही आप लोगों को मैनेज किया जाएगा, लेकिन CSC का भी इसमें एक अहम रोल है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। यहाँ पर हम लोग इस नए अपडेट के बारे में जान लेते हैं। The women and child development is registrar of Aadhaar in the state, यानी कि इस राज्य में women and child development department को रजिस्ट्रार के रूप में यूआईडीएआई ने बनाया हुआ है। The service at CSC will benefit women and children in the rural and urban areas of state, यानी कि इस स्टेट के जितने भी रूरल एरिया या फिर अर्बन एरिया है उन सभी एरियाज में बच्चों को और महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा सुविधा प्रोवाइड की जा सकती है। इस सर्विस को स्टार्ट करने के बाद CSC Aadhaar Kendra will facilitate the enrolment of citizens under Aadhaar, यानी कि यूआईडीएआई के अंदर में नए आधार कार्ड को बनाया जाएगा CSC Aadhaar केंद्र के through. They will also serve as update centres, यानी कि इन आधार सेवा केंद्र को अपडेट सेंटर भी बनाया जाएगा, यानी कि उसमें नए आधार कार्ड भी आप लोग बना सकते हो और साथ ही साथ आप लोग वहां पे आधार कार्ड अपडेट भी कर सकते हो, बायोमेट्रिक अपडेट भी आप लोग कर सकते हो और डेमोग्राफिक अपडेट भी आप लोग कर सकते हो। यहाँ पर कुछ और भी डिटेल्स दी गई है। The following services will provided through CSC, और कुछ सर्विसेज का लिस्ट दिया गया है, जैसे कि new aadhaar enrollment आप लोग इस आधार सेवा केंद्र के थ्रू कर सकते हो, चाइल्ड एंड वुमेन एनरोलमेंट आप लोग कर सकते हो, ई आधार प्रिंट आप लोग कर सकते हो, यूसीएल की सर्विस आप लोग यहाँ पर कर सकते हो, एडवांस सर्च यानी कि आप लोग किसी का भी आधार कार्ड फाइंड कर सकते हो, आधार डेमोग्राफिक डेटा अपडेट कर सकते हो, बायोमेट्रिक अपडेट कर सकते हो, आधार सीडिंग कर सकते हो और एईपीएस भी इनेबल कर सकते हो।
तो बेसिकली आधार सेवा केंद्र में जो भी सर्विसेज अवेलेबल रहती है वो सारी ही सर्विसेज आप लोगों को CSC Aadhaar Kendra में मिलेगी। लेकिन यह आधार सेंटर CSC VLE को मिलेगा या फिर सिटीजन्स को मिलेगा, इसके बारे में कोई भी चर्चा यहाँ पर नहीं की गई है। CSC VLE को यहाँ पर कहीं पे भी मेंशन नहीं किया गया है। अगर आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए हो तो आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे स्टेट में CSC के थ्रू आधार सेंटर ओपन किए जा रहे हैं और इस आधार सेंटर में नए आधार कार्ड भी बनाए जा रहे हैं। जैसे कि झारखंड स्टेट के सभी पंचायत में CSC के थ्रू ही आधार सेंटर ओपन किया जाना है और इसका रजिस्ट्रेशन भी स्टार्ट हो चुका है और सभी CSC VLE को ही इसमें काम मिलेगा, किसी भी सिटीजन को इसमें काम नहीं मिलेगा। इसके बारे में और भी डिटेल्स जानने के लिए women and child development department of Madhya Pradesh के ऑफिशियल वेबसाइट में मैं गया। यहाँ पर आप लोगों को देख सकते हो कि इस वाले कॉर्नर में आधार पंजीयन से रिलेटेड कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर आप लोगों को मैनुअल मिल जाता है कि कैसे आप लोग आधार के सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हो। आधार के सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए भी यहाँ पर बटन्स दिए गए हैं। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। कैसे आप लोगों को काम करना है उसका भी मैनुअल यहाँ पर दिया गया है। तो ये सारे डिटेल्स आप लोग इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से भी देख सकते हो। इसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन CSC के थ्रू आधार सेंटर जो ओपन करने का ये नया न्यूज़लेटर पोस्ट किया गया है, इससे रिलेटेड इस वेबसाइट में कोई भी अपडेट अभी तक नहीं डाली गई है और जल्द ही यहाँ पर कुछ ना कुछ अपडेट ऐड कर दी जाएगी। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को इस अपडेट के बारे में सारी ही जानकारी दे दी। अगर आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे आप लोग कमेंट कर सकते हो। आशा करता हूं कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे ही नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।